नमस्कार किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे Syngenta कंपनी की gehu ki variety के बारे में। जिस gehu ki variety के बारे में हम बात करने वाले हैं SW23 variety का नाम है, जो कि बहुत ही शानदार रिजल्ट दे रहा है। किसानों के बीच में चर्चा का विषय भी बना हुआ है। और ऐसी ही जानकारी के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबाना ना भूलें। खेती की संपूर्ण जानकारी के लिए हमारी वीडियो देखते रहा करें। चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए इस वैरायटी की थोड़ी सी जानकारी ले लें हम। इस वैरायटी के फसल की अवधि के बारे में हम बात करें तो 125 से 128 दिनों का होता है इसकी फसल की अवधि। ये वैरायटी मध्यम दिनों का होता है। इस वैरायटी के पौधे की ऊंचाई के बारे में बात करें तो पचासी से पंचानवे सेंटीमीटर के बीच में होता है, जो कि मध्यम पौधे की ऊंचाई होती है। इस वैरायटी के दानों के बारे में बात कर ले तो इसकी चमकदार मोटा दाना होता है। और इसके दानों के वजन के बारे में भी बात कर ले किसान भाइयों तो 1000 दानों का वजन होता है 48 ग्राम, जो कि अन्य वैरायटी के मुकाबले में ज़्यादा ही होता है वजन दानों का। इस वैरायटी के पौधे की हाइट कम होने के कारण यह गिरने के प्रति सहनशील है। इसके बालियों के बारे में बात कर ले तो हार्वेस्टिंग करते समय इसके दाने झड़ते नहीं हैं। यह वैरायटी कौन-कौन से रोग के प्रति सहनशील है तो यह भूरा रतवा रोग और सफ़ेद रतवा रोग के प्रति सहनशील है। यह वैरायटी तनावपूर्ण स्थिति के लिए भी सहनशील वैरायटी है। इस वैरायटी को कितने पानी की आवश्यकता होती है? यह वैरायटी तीन से चार पानी में पककर तैयार हो जाता है। इस वैरायटी के बालियों की लंबाई के बारे में बात कर ले तो 10 से 14 सेंटीमीटर की इसकी बालियों की लंबाई होती है। इस वैरायटी की बुवाई किस सीजन में की जा सकती है तो रबी सीजन में और अक्टूबर से नवंबर में इसकी बुवाई कर देनी चाहिए। इस वैरायटी के बीज दर के बारे में बात कर ले तो प्रति एकड़ 40 केजी के दर से लगता है, क्योंकि यह इम्प्रूव वैरायटी, इम्प्रूव वैरायटी का मतलब रिसर्च वैरायटी है। किसान भाइयों, आगे इसके उत्पादन के बारे में हम जानकारी दे दें तो प्रति एकड़ 28 से 25 क्विंटल के बीच में उत्पादन देता है, जो कि बहुत ही शानदार उत्पादन है इस वैरायटी का। हम आपसे अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार मेरे प्यारे किसान भाई। और कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट करके पूछ सकते हैं।